प्यारे बच्चों, जैसा कि हम लोगों ने कहा भी था कि प्रैक्टिस हम लोग करेंगे और कुछ सवाल के प्रैक्टिस मैं कराया हूँ, आज भी कुछ प्रशन लेकर के मैं हूँ और प्रशन वो हैं जो अब तक की परिच्छाओं में पूछे गए हैं, तो आएए देखते है हमारा पहला प्रशन है, पहला प्रशन है कि उस कोण का मान क्या है, जिसका संपूरक इसके पूरक के तीन गुना जितना बड़ा है, चलिए मान लेते हैं कि वो कोण थीटा है, तो इसका संपूरक निकालें तो हमारा आएगा 180 माइनस थीटा, और अगर मैं इसका पूरक नि तीन गुना है अब अगर इसे हल करें तो यह हो जाएगा 180 माइनस थीटा बराबर 270 माइनस 3 थीटा अब देखो यहां से अगर 3 थीटा को हम इधर ला दें तो यह हो जाएगा 2 थीटा एक सवसी को घटा दें तो हो जाएगा 90 इस थीटा का मान बोलो कितना आया 45 डिगरी और आप्शन C यहां पर सही होता है आईए एगले प्रशन को देखते हैं और यह है कि यदि किसी कोण का पूरक उसके समपूरक कोण का एक चवथाई हो तो कोण का माप क्या होगा बिल्कु माइनस थीटा हो जाएगा और समपूरक कितना हो जाएगा 180 माइनस थीटा हो जाएगा और यह इसका एक चवथाई है इसे साल्व करें तो होगा 360 माइनस 4 थीटा बराबर 180 माइनस थीटा और यह हो जाएगा 3 थीटा बराबर 180 तो बताएए यहां से थीटा का मान कितना हो ज ही होता है आईए अगले प्रश्न को देखें और सवाल यह है कि एक सम बहुज जिसकी भुजाएं आठ हो जिसमें आठ भुजाएं हो तो प्रतेक आंतरिक कोण का मान क्या होगा अब आपको देखें यह जनकारी होनी चाहिए कि अगर बहुज सम है तो उसका जो आंतरिक कोण ह होता है वो होता है यन माइनस टू इंटू वन एट्टी अपान अब यहां यन बराबर कितना दे रहा है आठ तो देखें यह हो जाएगा आठ माइनस दो यानि छे छे गुड़े एक सव असी बटे आठ दो त्याएं छे दो चवकाट चार से कट गया पैंतालीस बार में और पैंतालीस तियां एक सब पैंतीस अंस और यह आप्शन ए इसका सही हो जाता है आईए अगले प्रशन को देखें और अगला प्रशन कहता है कि यदि कोण 5y प्लस 62 और 22 प्लस y संपूरक हो तो आई का मान क्या होगा सवाल बहुत आसान है लेकिन देखिए सेजियल में पू 5y प्लस 62 प्लस 22 प्लस y बराबर 180 यह हो जाएगा देखो 6y प्लस 84 बराबर 180 अब यहां से हमें मिला 6y बराबर 96 और इसे हल कर दिया तो y बराबर कितना आ गया 16 अंश और यह देखिए आपका आप्शन ए यहां पर सही होता हुआ दिखाई दे रहा है आईए अगले प्रशन को देखें और यह प्रशन बहुत अच्छा है इस तरह का प्रशन पूछा जाता है कि दो सेमी तीन सेमी पांस सेमी और छे सेमी लंबाई वाले खंड से कुल कितनी त्रिभुज बनाये जा सकते हैं और देखें मैं आपको शुरू में बता चुका हूँ कि दो भुजाओं का योग दो छोटी भुजाओं का योग हमेशा तीसरी यानि बड़ी वाली भुजा से अधिक होनी चाहिए तो आईए देखे 2-3-5 अगर मैं 2-3 और 5 लेकर बनाऊ तो आप देख रहे हो कि 2 छोटी भुजाओं का योग बड़ी वाली के बराबर हो गया मतलब त्रिभुज नहीं बनेगा अगर हम 3, 5 और 6 को लेकर बनाए तो देखे क्या होता है दो छोटी भुजा का योग तीसरी से अधिक हो गया अता यहां पर त्रिभुज बनेगा अगर हम 5 ले ले, 6 ले ले और 2 ले ले और इसको चेक करें तो देखे यहां पर हम देख रहे हैं कि 5, 6 और 2 में 5 हो गया, अब 3, 5, 6 हो गया फिर 5, 6, 2 हो गया और अब हम यहां से 6, 2, 3 ले ले अगर 6, 2, 3 केर करिएगा तो 6, 2 और 3 में देखे दो छोटी भुजा का योग तीसरी भुजा से कम हो रहा है अता है त्रिभुज नहीं बनेगा केवल इसमें 2 त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है 3, 5, 6 पे 5, 6, 2 पर अता इसका B अंसर सही हो रहा है चले आए हम अगले प्रश्ण के और बढ़ें और यह बहुत अच्छा सवाल है कि त्रिभुज ABC में AD माधिका है और AD बराबर आधा BC तद्रमसार यदि कोण B, A, D 30 अंस है तो A, C, B का माप कितना होगा देखे यह S, C, C, G, T, E, R बन में आया हुआ कुश्ण है तो देखे यहां पर क्या कहता है कि त्रिभुज A, B, C है और यह मेडियन है AD इस प्रकार है कि AD का माण आधा BC है अब आप यहां पर ध्यान देना कि अगर AD का माण आधा BC है तो B, D और DC भी तो आधा BC है क्योंकि यह मीट पॉइंट है इसका मतलब यह तीनों रिखा है आपस में क्या होंगी बराबर होंगी अब यहां क्या कहता है कि कोण B, A, D B, A, D यह 30 अंस है यह 30 अंस है तो A, C, D की भैलू आपसे मांग रहा है अब आप यहां पर देखो कि अगर यह सामने देखो यह भुजा और यह भुजा बराबर है तो इसके सामने ठीटा है तो निस्टीत है कि यह वाला कौन भी बोलो क्या होगा ठीटा होगा अब आगे देखो यह 30 है तो इसके सामने का यह भी कितना होगा बोलो 30 है ठीक है अब आगे देखो यहां पर देखें दो तरह से इसको लगा सकते हो एक तो यह लगा सकते हो कि यह 30 यह 30 60 हो गया इसका मतलब जो यह वाला कौन है ये होगा 120 अंस के बराबर होगा और ये वाला कोण इस इर्भुज का बहिशकोड है और बहिशकोड का मान दूर वाले दोनों कोडों के योग के बराबर तब अगर ये बहिशकोड हो गया तो बहिशकोड का मान दूर वाले दोनों कोडों के बराबर होगा तो यहां से देखो हो गया 2 theta बराबर 120 बताओ theta कमान कितना हा गया 60 degree और यहां से D option इसका सई हो रहा है आईए अगले प्रशने की और चलें और सवाल में कहता है कि एक त्रिभूज ABC में AB कमान 3 है AC कमान 4 है कोण A का समदी भाजक अगर यहां पर समदी भाजक बोल रहा है तो हम सीधे सीधे angle वे सेक्टर थेहरम लगा देंगे यह है A, यह है B, यह है C और यह angle वे सेक्टर है AD अब कहता है यहां पर क्या है कि A, B कमान है 3 cm और AC कमान है 4 cm अब आपको यह पता है कि angle वे सेक्टर जो है वह सामने वाली भुजा को उसी अनुपात में बाटता है जिस अनुपात में त्रिभुज की 6 दो भुजा होती है तो यहां पर देखो आपको क्या लिखा है B, D अपान D, C पूछ रहा है यानि सबसे पहले इस भुजा का मान पूछा लिया है तो हम इस सिर्च से इस भुजा को उपर रखेंगे तीन और नीचे है D, C यानि C, D बोल सकते हो इसको तो चार अथा इसका एंसर तीन अनुपात चार होगा यानि C आपसन सई हो रहा है देखे अगला प्रश्णा है ये बहुत अच्छा प्रश्णा कहता है एक त्रिभुज की दो भुजा है करमचा चार सेमी तथा दस सेमी लंबी हैं ता दूसार यदि तीसरी भुजा की लंबाई A सेमी हो तो कौन सा मान इसमें सई है अब आपको पता है कि जब दो योग से क्या होगी चोटी होगी यानि एक आमान जो है वो 6 से अधिक और 14 से कम होना चाहिए और इस तरह से हम देख रहे हैं D.Aप्शन बिल्कुल उसी रिलेशन को दिखा रहा है कि एक आमान 6 से अधिक और 14 से कम है एक बार मैं फिर से इसको दोहरा दूँ कि अगर किसी त्रिभूज की दो भुजा की लंबाई दी जाए तीसरी भुजा पुछी जाए तो तीसरी वाली भुजा दी गई दोनों भुजाओं के अंतर से तो बड़ी होती है और उनके योग से सदें क्या होती है छोटी होती है तो इस तरह से 10-4-6 से बड़ी होगी और 10 A, D, B, B संस, C, B, D पर एक ऐसा बिंदू है जिसमें A, B, बराबर A, C है तथा C, D, बराबर C, A है तो code A, B, C का मान पूछ रहा है, देखिए यह ससी tier 1 में आ चुका question है तो देखिएगा पहले हम एक त्रिभुज ले लेते हैं जैसा कह रहा है वैसा लिया हमने A, B, D और कहता है कि A, D, B A, D, B, यह B संस है C, B, D पर एक ऐसा बिंदू है यहाँ पर कोई बिंदू C है जिसमें A, B, बराबर A, C है यानि यह रेखा और यह रेखा बराबर है ठीक है? अच्छा C, D, बराबर C, A यानि C, D और C यह बराबर है मैं यू कर सकता हूँ यह यह और यह बराबर है तो कोण A, B, C का मान पूछा है चलो मान लेते हैं यह थीटा है तो इसके सामने अगर यह थीटा है तो यह भी थीटा होगा अब आप यह देखो कि इसके सामने यह 20 है और ये दोनों भुजा बराबर है तो निस्षित है कि ये भी बोलो कितना होगा 20 होगा और ये वाला कोण इस त्रिभुच का बहिशकोड दिख रहा है और बहिशकोड का मान दूर वाले दोनों कोडों के योग के बराबर होगा यानि 20 प्लस 20 यानि इसका एंसर बोलो क्या आन बाता है